नमस्कार, पुस्तत परप मनवदर अनि कुचराती मेलों साते महित्रै महतात्वरा प्रस्तुचे आजिनो मोनिम्मंत्र आजिका भगवत चिंतन सच्चन आदमी का मतलब वो नहीं जो चूट सह लेता हो अपितु वो जरूर है जो चूट की पक्ष नहीं लेता हो अधिकांश्तया एक खामोश रहने वाले इंसान को दुनिया द्वारा सच्चन आदमी का दरचा दिया जाता है लेकिन जो खामोश रहे वो सच्चन नहीं अपितु असत्य के प्रतिकार का जिसके अंदर जोश रहे वही सच्चन है जो सरलता असत्य का विरोध न कर सके वह समाज वस्वयम दोनों के लिए बड़ी ही घातक है अगर जूट और अन्याय को सह लेना ही सरलता होती तो फिर भगवान राम को कभी भी शिल संकोच सिंदूर अकुराई न कहा जाता श्री राम सरल अवश्य थे लेकिन केवल सुग्रिव के लिए बाली के लिए नहीं केवल अहिल्या के लिए तारका के लिए नहीं केवल फिपिशन के लिए रावन के लिए कदापी नहीं केवल सज्जन नहीं सक्रिय सज्जन बनो अस्तु झाल